नमस्कार दोस्तों, जहां एक तरफ देश में बढ़ते Coronavirus केसेस की काउंटिंग चलने लग रही है, वहीं दूसरी तरफ सेकेंड मई को उन election results की काउंटिंग हुई जिनकी रैलीज में ये Coronavirus एक्चुअली में फैला था और रिजल्ट्स काफी शॉकिंग हैं। स्पेशली West Bengal की बात करें तो जो भी exit polls ने प्रिडिक्ट किया था वो सब गलत निकला। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सारे के सारे exit polls बुरी तरह से फेल हो गए। इन्होंने कहा था कि ज्यादा से ज्यादा TMC को 180 सीट्स मिल सकती हैं, लेकिन रियलिटी में ऑलमोस्ट टू थर्ड majority मिली है TMC को। ना सिर्फ इन्होंने 200 का मार्क क्रॉस किया, बल्कि इनकी परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट बेटर रही है पिछली बंगाल की इलेक्शन से। मीडिया छोड़िए, देश के होम मिनिस्टर Amit Shah ने बड़ी कॉन्फिडेंटली अपनी प्रिडिक्शंस दी थी इलेक्शंस के हर फेज के बाद। पहले फेज के बाद कहा था कि BJP 30 में से 26 सीटें जीत रही। पांच फेजेस के बाद कहा था कि BJP 122 सीट्स जीत चुकी है एग्जैक्टली, और ओवरऑल कहा था कि BJP 200 का मार्क क्रॉस करेगी, लेकिन ये नहीं हुआ। अक्सर पॉलिटिशियंस ऐसे दावे करते हैं नैरेटिव बिल्डअप करने के लिए ताकि इलेक्शंस में मोमेंटम आए। आम बात है, कोई बड़ी चीज नहीं है। लेकिन एक प्रिडिक्शन थी जहां बहुत बड़े स्टेक्स इन्वॉल्व थे, पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिस्ट Prashant Kishor की प्रिडिक्शन। इन्होंने कहा था कि BJP 100 का मार्क क्रॉस नहीं करेगी, 3 डिजिट्स में नहीं आएगी, अगर आ जाएगी तो ये अपना प्रोफेशन छोड़ देंगे। ना सिर्फ इनका दावा सही निकला, बल्कि एक ऐसे मौके पर सही निकला जहां पर पूरा मीडिया इसका उल्टा ही कह रहा था। इलेक्शन जीतने के बाद इन्होंने एक बहुत ही गंभीर आरोप लगाया देश के Election Commission पर। आमतौर पर पार्टीज जब हारती हैं इलेक्शन तब ईवीएम को ब्लेम करती हैं या Election Commission को ब्लेम करती हैं, लेकिन यहां पर टू थर्ड्स majority से जीतने के बाद भी इन्होंने कहा कि Election Commission ने पूरी कोशिश करी अपनी BJP को जिताने की, और यह देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ। इनका कहना है कि Election Commission इतना ज्यादा बायस्ड था एक पार्टी के लिए।
With a blatant, blatantly partial election commission, we went through the hell. They allowed, they, they gave the free hand to BJP to do whatever they wanted to do.
कई रीजंस दिए इन्होंने इसके। पहला कि इलेक्शंस को 8 फेजेस तक खींचना,
Just take the scheduling of the election. Eight round in the pandemic time. What made you do this? Only because you wanted to give more, uh, opportunity to the BJP leaders to come and campaign
दूसरा इलेक्शन के फेजेस को इस तरह से डिजाइन करना कि पहले एक दो फेजेस में उन एरियाज में इलेक्शन हो जहां पर BJP स्ट्रांग है, और जिन एरियाज में TMC स्ट्रांग है, जिन डिस्ट्रिक्ट्स में TMC स्ट्रांग है, उन डिस्ट्रिक्ट्स में एक एक डिस्ट्रिक्ट को चार चार फेजेस में बांट देना ताकि मोमेंटम ना बिल्डअप हो पाए।
in last so many years. When a district was carved out in four phases, just because that district was supposedly seen as a Trinamool's stronghold, that district polled in four, uh, phases.
No, no.
It just because you wanted to have these four, four seats, five seats, ten seats, so that there is no momentum in favor of, uh, Trinamool. Bulk of the seats which BJP won in Lok Sabha went for poll early.
Is it the coincidence?
तीसरा, धर्म के नाम पर जो भी Religious Politics खेली गई इलेक्शन कैंपेनिंग के दौरान, उसे ऐसे ही चलते रहने देना और उन नेताओं के खिलाफ कोई एक्शन ना लेना जो हिंदू मुस्लिम की राजनीति कर रहे हैं। वैसे अगर Religious Politics की बात करें तो कुछ लोग इन election results के बाद भी देश में हिंदू मुस्लिम के बीच में दरार बढ़ाने में लगे हैं। स्पेशली BJP सपोर्टर्स की तरफ से बहुत होते हुए दिखता है। कहते हैं कि ये TMC जो इलेक्शन जीती है ये अपने माइनॉरिटी वोट बैंक की वजह से जीती है। सारे मुस्लिम्स कंसोलिडेट होकर TMC को वोट देते हैं और यही लोग दोस्तों गालियां देते हैं हिंदुओं को कि भाई तुम हिंदू लोगों ने क्यों नहीं वोट दिया हमारी पार्टी को, क्या तुम जानते नहीं बंगाल में हिंदू खतरे में है, सारे हिंदुओं को इकट्ठे होकर हमारी पार्टी को वोट देना पड़ेगा। यही स्ट्रैटेजी बार-बार अपनाई जाती है हर स्टेट में। इन्हें लगता है कि ये हिंदुओं को डराकर बेवकूफ बनाकर वोट छीन लेंगे, लेकिन रियलिटी क्या है मैं आपको बताता हूं दोस्तों। बंगाल में 70% पॉपुलेशन हिंदुओं की है और TMC का वोट शेयर देखेंगे तो ऑलमोस्ट 50% टच करने को हो रहा है। इसे देखकर कहोगे कि अराउंड 20% हिंदुओं ने TMC को वोट दिया है, लेकिन ये सिंपल मैथ्स भी असलियत नहीं दर्शाती। जो बंगाल के साउथ वेस्ट में एरिया पड़ता है वहां पर ऐसी कई सीटों में मुस्लिम पॉपुलेशन 5% से भी कम है, लेकिन देखिए वहां पर सारी सीटें TMC ने बड़े मार्जिन से जीती हैं। इस डेटा से साफ दिखता है कि हर चीज में हिंदू मुस्लिम घुसाना बंद कीजिए। हालांकि BJP के लिए West Bengal में हार हुई है, लेकिन अगर आप इन पांचों स्टेट के election results को ओवरऑल देखेंगे तो BJP के लिए हार मानने वाली कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। West Bengal में अब ये मेन ऑपोजिशन पार्टी बन गए हैं। पिछली इलेक्शंस में सिंगल डिजिट में इनकी सीट्स आई थी। इसके अलावा BJP के अलायंस ने Assam और पुडुचेरी की स्टेट्स बड़े क्लियरली जीती हैं। और रियलिटी है दोस्तों कि यहां पर BJP से ज्यादा Congress की हार हुई है। Congress ने Assam और पुडुचेरी की स्टेट्स हारी और West Bengal में जो उनका ऑपोजिशन का रोल था वो भी खो दिया। और केरला में हिस्टोरिक जीत हुई है एलडीएफ की। केरला में पिछले 40 सालों से क्या होता आ रहा है, एलडीएफ और यूडीएफ बार बार ऑल्टरनेट करते रहे हैं, लेकिन इस बारी ये चीज नहीं हुई और एलडीएफ ने दूसरी टर्म जीत ली है लगातार। तो ये भी Congress के लिए एक बहुत बड़ी हार है। Congress को अगर सही में जीतना है तो उन्हें सख्त जरूरत है स्ट्रॉन्ग लोकल लीडर्स की। पिछली कई इलेक्शंस में ये चीज बार बार देखने को मिली है, जहां जहां पर एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन लीडर का फेस रहा है वहां वहां पर BJP को हराना काफी आसान रहा है। चाहे पंजाब में अमरिंदर सिंह हो, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल हो, West Bengal में Mamata Banerjee, राजस्थान में सचिन पायलट, चाहे बिहार में तेजस्वी यादव भी क्यों ना हो, उन्होंने भी पूरा टक्कर का मुकाबला किया था। यही चीज बड़े इजीली BJP के लिए भी एप्लीकेबल है। BJP वही सारी इलेक्शंस हारती है स्टेट में जहां पर वो Narendra Modi अपने प्रधानमंत्री और होम मिनिस्टर पर ज्यादा रिलाई करती है और कोई भी स्ट्रॉन्ग लोकल लीडर नहीं होता।
दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के खिलाफ उनके पास कोई फेस नहीं था। सेम चीज West Bengal में भी थी, कोई सीएम कैंडिडेट नहीं था। वैसे अगर हम सीएम कैंडिडेट की बात करें तो एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज हुई West Bengal की इलेक्शंस में दोस्तों, जहां एक तरफ TMC ने ऑलमोस्ट टू थर्ड मेजोरिटी से इलेक्शन जीती, वहीं दूसरी तरफ उनकी चीफ मिनिस्टर की कैंडिडेट Mamata Banerjee अपनी खुद की सीट से इलेक्शन हार गई। nandigram कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये सीट, करीब 1700 वोट से, बहुत ही छोटे मार्जिन से इन्होंने ये सीट हारी। बहुत लोगों ने इलेक्शन के दौरान कहा था कि Mamata Banerjee को दो सीटों से इलेक्शन लड़ लेनी चाहिए, क्योंकि इस एक सीट से लड़ेंगी तो इनके हारने के चांसेस ज्यादा हैं और ये सीट बड़ी कंट्रोवर्शियल है, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग लोकल लीडर है, एक ऐसे पॉलिटिशियन जो पहले TMC में ही हुआ करते थे। लेकिन Mamata Banerjee के लिए बड़ी ही प्राइड लूज करने वाली बात थी और अपने सपोर्टर्स को मोटिवेट रखने का सवाल था ये, तो इसलिए उन्होंने एक ही सीट से इलेक्शन लड़ी। जब 2014 में Narendra Modi भी इलेक्शन लड़ रहे थे, उन्होंने दो सीट से इलेक्शन लड़ी थी, एक वाराणसी से और गुजरात में अपनी एक सीट से। तब भी लोगों ने उनका मजाक उड़ाया था। सेम चीज के लिए लोग Mamata Banerjee का भी मजाक उड़ाते हैं अगर वो दो सीटों से इलेक्शन लड़ती। लेकिन एनीवेज, अब सवाल ये उठता है कि ऐसे केस में क्या होगा जब सीएम कैंडिडेट खुद ही इलेक्शन हार जाए और पार्टी इलेक्शन जीत जाए, क्या वो सीएम कैंडिडेट बन सकती हैं? क्या Mamata Banerjee चीफ मिनिस्टर बन सकती हैं? इस सवाल का जवाब है दोस्तों हाँ। ऐसा नहीं है कि पहली बार हुआ है देश में, ऐसा पहले भी हो रखा है। चीफ मिनिस्टर बनने के लिए Mamata Banerjee के किसी एक एमएलए को रिजाइन करना पड़ेगा और उस सीट पर बाई इलेक्शंस होंगी जिसमें Mamata Banerjee खुद खड़ी होंगी और फिर उन बाई इलेक्शंस को जीतना पड़ेगा छह महीने के अंदर अंदर चीफ मिनिस्टर बनने के लिए, ऐसा रूल कहता है। सुनने में काफी कॉम्प्लिकेटेड लगता है लेकिन रियलिटी में ऐसा है नहीं। आमतौर पे चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट्स आसानी से बाई इलेक्शंस को जीत जाते हैं। लेकिन ये सब पॉलिटिक्स को साइड में रखकर आज के दिन देश में असली मुद्दे की बात है COVID 19, जिसकी वजह से दिन प्रतिदिन लोग मरते जा रहे हैं। अभी हाल ही में दिल्ली के एक हॉस्पिटल में 10 से ज्यादा पेशेंट्स की मौत हो गई ऑक्सीजन की कमी की वजह से। हैरानी की बात यह है दोस्तों, अगर आप डेटा देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितनी ऑक्सीजन अलॉट करी है कितनी स्टेट्स को, इसमें आपको देखने को मिलेगा कि दिल्ली इकलौती स्टेट है जहां पर जिस जिस ऑक्सीजन की जरूरत है स्टेट को, उससे काफी कम ऑक्सीजन अलॉट करी गई है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। 700 एमटी से ज्यादा ऑक्सीजन की दिल्ली को जरूरत है और सेंट्रल गवर्नमेंट ने सिर्फ 490 एमटी एलोकेट कर रखी है दिल्ली को। सारी स्टेट्स के कंपैरिजन में सबसे बुरा हाल यहीं पर है। और कई लोग यहां पर कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट्स पर भी उतना ही ब्लेम जाना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट को इतना मत ब्लेम करो, लेकिन ये ऑक्सीजन को एलोकेट करने का काम सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट का है देश के हर स्टेट में। जब स्टेट गवर्नमेंट्स खुद कोशिश करती हैं ऑक्सीजन को लाने की तो उन्हें लाने नहीं दिया जाता सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन के बिना। ये एग्जाम्पल देख लीजिए उसका। और जिस दिन ये ऑक्सीजन की कमी की वजह से लोगों का देहांत हुआ, उस दिन तो ये 490 जो प्रॉमिस किया हुआ है ये भी नहीं पहुंचा पाए थे। इसी को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को डांट भी लगाई थी कहा था कि अगर ये ऑक्सीजन सप्लाई नहीं कर पाओगे तो हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट तुम्हारे खिलाफ जारी कर देंगे। हाई कोर्ट के कहने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिल्ली की जो एलोकेटेड ऑक्सीजन सप्लाई है उसे 100 मैट्रिक टन से बढ़ाकर 590 मैट्रिक टन तक कर दिया है। लेकिन ये इतना देर में डिसीजन लिया गया है कि आज के दिन दिल्ली की ऑक्सीजन की जरूरत 900 मैट्रिक टन से ज्यादा क्रॉस कर गई है। ये अभी भी काफी नहीं है। यूएस के फेमस Dr. Fauci ने कुछ रिकमेंडेशंस और सॉल्यूशंस दिए हैं यहां पर सरकार को, जिससे कि इस ऑक्सीजन क्राइसिस से निपटा जा सके। इन्होंने कहा है कि एक एक्सपर्ट ग्रुप बनाना चाहिए सरकार को, जहां पर रेलेवेंट एक्सपर्ट्स और साइंटिस्ट बैठेंगे, जिनका काम होगा ऑक्सीजन की सप्लाई को देखना कहां से आ रही है, उसे एलोकेट करना सही तरीके से और सारी चीजों को सही तरीके से मैनेज कर पाना। इसके लिए एक्सपर्ट्स की जरूरत पड़ती है, जो कि सरकार ने अभी तक नहीं किया है। सरकार बस अपने पॉलिटिशियंस पर रिलाई कर रही है, जो कि एक्चुअली में बिजी थे अभी तक Bengal Elections में एक्शन लेने के लिए। आज के दिन दुनिया भर के देश इंडिया की मदद करने को तैयार हैं, ऑक्सीजन सप्लाई करने को तैयार हैं, लेकिन सरकार की मिसमैनेजमेंट की वजह से, सेंट्रलाइज्ड अप्रोच की वजह से ये काम सही से हो नहीं पा रहा है। सरकार सब चीजें खुद से कंट्रोल करना चाहती है। किन स्टेट्स को ऑक्सीजन मिलनी चाहिए, कितनी मिलनी चाहिए, कहां से वो आएगी, कहां से ड्रग्स प्रोक्योर किए जाएंगे, सब कुछ खुद ही मैनेज करना है। लेकिन अगर ये काम सरकार एक एक्सपर्ट की टीम को दे दे, इमरजेंसी कमीशन को दे दे, तो काफी काम आसान हो सकता है और सही तरीके से भी किया जा सकता है। दूसरी इनकी रिकमेंडेशन है कि पैरामिलिट्री फोर्सेस को एम्पावर करना चाहिए और इंडियन आर्मी, इंडियन एयरफोर्स का इस्तेमाल करना चाहिए। जल्दी से जल्दी नए हॉस्पिटल्स बनाए जाएं, वैक्सीनेशंस के लिए तैयारियां करी जाएं, बेड्स लगवाए जाएं, जो कि ऑलरेडी कुछ हद तक सरकार ने जरूर एम्पावर किया है इंडियन मिलिट्री को यह सब करने के लिए। लॉन्ग टर्म में इस क्राइसिस से निपटने का सोल्यूशन वैक्सीनेशन ही है। अगले वीडियो में दोस्तों मैं इसी बात को कंटिन्यू रखना चाहूंगा और वैक्सीन के जो अलग-अलग एस्पेक्ट्स हैं उससे रिलेटेड एजुकेशनल वीडियो बनाना चाहूंगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर करना चाहूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर। बहुत-बहुत धन्यवाद।